इस धर्ती पर कीडे मकोणों की लाखो प्रजातियां पाई जाती हैं लेकिन यह ऐसा कीडा है जो छोटे सांप और पक्षी जैसे जीव को भी अपना शिकार बना सकता है शायद ही आप इस बात पर विश्वास कर पाएं खैर इस क्लिप में आप देख सकते हैं कि कैसे यह कीडा इस हमिंग बर्ड को अपना शिकार बना रहा है वहीं दूसरी क्लिप में भी आप देख सकते हैं कि यह एक साप को अपना शिकार बना रहा है दरसल यह कीड़ा कोई और नहीं बलकि मैंटिस है मैंटिस एक ऐसा कीड़ा है जो अपने ही प्रजादी के जीवों तक का शिकार करता है आखिर ऐसी क्या खास बात है इस जीव में जो इसे एग्रेसिव और खून का प्यासा बनाती है आज की इस वीडियो में हम इनी सवालों का जवाब जानेंगे जीव जगत में सभी जीवों की एक खाद श्रिंखला निर्धारित होती है जिसमें वह अपना शिकार किया करते हैं उधारण के तौर पर साप मेंधक का शिकार करते हैं नेवले साप को अपना भोजन बनाते हैं लेकिन यह एक ऐसा जीव है जिसकी कोई फूट चे निर्धारित नहीं है दरसल इसके चारो पैरों के नीचे नुकेले कांटे होते हैं जो शिकार करते समय इन्हें पकड बनाने में काफी मदद करते हैं यह अपने सिर को 180 डिगरी के एंगल पर घुमा सकते हैं यह जीव अपने भोजन के लिए छोटे सापों तक का शिकार करते हैं उधारण के लिए आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि कैसे मैंटिस इस छोटे से साप से भिडने से भी पीछे नहीं हट रहा और उसे पूरी तरह पकड कर अपना शिकार बना लेता है वही अगली क्लिप में आप इने चूहे का शिकार करते हुए देख सकते हैं जहां यह चूहे के चारो खाने चित्त कर देता है हाला कि चूहे फूर्टेले होते हैं लेकिन इसके बावजूद भी एक बार इनकी पकड में आ जाने पर चुहा अपने आपको इनसे नहीं छुड़ा पाता है और उसे मैंटिस का भोजन बनना पड़ जाता है अगली क्लिप में आप घात लगाए मैंटिस को इस हमिंग बर्ड पक्षी का शिकार करते हुए देख सकते हैं हाना कि यह कभी चांस होते है कि मैंटिस हमिंग बर्ड का शिकार करने में सफल होते हैं अगली क्लिप में आप मैंटिस को एक मेंधक का शिकार करते हुए देख सकते हैं जहां मैंटिस अपनी मजबूत पकड के साथ उसे खाना शुरू कर देता है वहीं अगली फुटेज में आप मैंटिस को अनोखे अंदाज में चिपकली का शिकार करते हुए देख सकते हैं जहां चिपकली बिल्कुल बेबस नजर आती है जैसे तैसे चिपकली एक बार अपने आपको छुडा भी लेती है लेकिन मैंटिस दूसरी बार में उसकी गरदन मोड कर उसे मार देता है हमने अभी जो भी क्लिप्स आपको दिखाई उनमें से मैंटिस के द्वारा किये गए किस शिकार को आपने देखा है हमें कॉमेंट करके बताए किये आगे बढ़ते हैं मैंटिस की कुछ ऐसी भी प्रजातियां पाई जाती हैं जो बिल्कुल एक पट्टे की तरह दिखती हैं इस दूरलब प्रजातwegen की सबसे खास बात यह एक सूखे पत्ते कि تरह दिखता है जिससे इसके आसपास के कीडे मकोडे इसे सूखी पत्ती समझ कर भूल कर बैठते हैं और इस मैंटिस के हाथों अपनी जान गमा देते हैं दोस्तों मैंटिस के बारे में यह वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताए और इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजे और हाँ यदि आप नए हैं तो हमारे चैनल आई टीवी हिंदी को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजे आज के लिए बस इतना ही फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ जैहिन